Hello students, once again welcome to our channel Fitness Pathshala. Students, आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूँ Class 12th Physical Education जो कि है physiology and injuries in sports का 4 मार्क्स का Term-II के लिए Most Important Question का एक्सप्लेनेशन जो कि है effect of exercise on muscular system के बारे में मैं आपको बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, जिसको प्रिपेयर करके आप अपने अपकमिंग Term-II exam में 4 मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये Most Important Question है आपके Term-II exam के लिए, आ, जो कि डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में पूछा जाएगा। तो उससे भी पहले अगर आप हमारे चैनल Fitness Pathshala पे नए हैं तो स्टूडेंट चैनल Fitness Pathshala को like, subscribe और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम इस तरीके के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आप अपने अपकमिंग एग्जाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकें। देर न करके हम बात करते हैं effect of exercise on muscular system. तो स्टूडेंट देख सकते हैं effect of exercise on muscular system. तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ आपको। पहला इफेक्ट जो पड़ता है हमारी muscular system पे अगर हम देखें तो change in shape and size of muscles. तो जो मसल्स का शेप एंड साइज है वो क्या होता है, चेंज हो जाता है। Through regular exercise the shape and size of muscles is change. In fact cells of muscles are enlarged which change the shape and size of the muscles. तो जब हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, अभ्यास करते हैं, कोई भी फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं, तो उससे क्या होता है कि जो हमारी मसल्स है उसका जो साइज है, जो लेंथ है, जो विड्थ है वो चेंज हो जाती है। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप डेली कर्ल अप करते हो, डंबल कर्ल अप करते हो, बाइसेप कर्ल अप करते हो, तो उससे क्या होता है कि जो बाइसेप है आपका बल्कि शेप में हो जाता है, या डेली आप पुशअप सिटअप्स लगाते हो तो आपकी मसल्स जो है वो बल्कि शेप में हो जाती है, जिससे आपका जो शेप एंड साइज है मसल्स का वो चेंज हो जाता है। Then second one, formation of more capillaries. When exercise are done the colour of muscles is change because a number of new capillaries are formed for a better and efficient blood circulation. तो नंबर ऑफ कैपिलरीज जो है, नई नई कैपिलरीज बनती हैं, जिससे जो आपका एक्सरसाइज करने से, जिससे आप देखते हैं कि जो W B C R B C है वो भी क्या होता है, चेंज हो जाता है। यानी कि आपकी इंडोरेंस कैपेसिटी जो है आर बी सी के चेंज होने से, नंबर ऑफ कैपिलरीज इंक्रीज होने से, आपकी बॉडी में न्यू न्यू कैपिलरीज बनने से आपकी परफॉर्मेंस जो होती है वो इन्हांस कर जाती है।
तो endurance capacity, efficiency of heart आपकी इम्प्रूव हो जाती है। देन थर्ड वन है कंट्रोल एक्स्ट्रा फैट। तो जब आप रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हो, regular exercise controls the extra fat of the body. Exercise burn to extra calories deposited in the form of fat. तो जब रेगुलर एक्सरसाइज हम करते हैं स्टूडेंट, तो क्या देखते हैं कि जो हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट है वो स्टोर नहीं होने पाता है। एक्सरसाइज करने से हमें ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और ज़्यादा एनर्जी हम कंज्यूम करते हैं, तो जिससे कि हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट इंक्रीज नहीं होने पाता और हमारी बॉडी फिट एंड हेल्थी होती है एक्सरसाइज के थ्रू। देन नेक्स्ट वन है change in the connective tissues. Change in the connective tissues की बात करें student, the connective tissues which connects fibres become powerful. These tissues can bear stress of strenuous activity and can be extended up to some degree. तो जब हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो जो कनेक्टिव टिश्यूज हैं, जो फाइबर्स के थ्रू हमारे पर्टिकुलर जॉइंट्स को कनेक्ट करते हैं, तो वो और पावरफुल और स्ट्रॉन्गर बन जाते हैं, जिसके थ्रू हमारी जो परफॉर्मेंस है या कह लीजिए जो स्ट्रेनियस एक्टिविटीज़ करनी है, फिजिकल एक्टिविटीज़, उसमें भी इम्प्रूवमेंट आ जाता है। देन नेक्स्ट वन बात करें अब student, effect of exercise on muscular system का जो इफेक्ट पड़ता है तो वो है efficiency in the movement of muscles. The movement of muscles become efficient and smooth. The movement during different activities become attractive. तो जब हम रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं किसी चीज़ की, तो हम क्या देखते हैं कि जो हमारा मूवमेंट है एक नॉर्मल पर्सन से जो एक्सरसाइजेस नहीं करता उससे बहुत डिफरेंट हो जाता है, और जो परफेक्ट मूवमेंट होना चाहिए हमारी बॉडी का वो मूवमेंट भी परफेक्ट होता है थ्रू द एक्सरसाइजेस। तो जो मसल्स का मूवमेंट है, जो वर्क है, जो फंक्शन है, वो भी प्रॉपर हो जाता है। देन नेक्स्ट वन बात करें स्टूडेंट, डिले फटीग। फटीग की बात करें, regular exercise delays fatigue. Fatigue is mainly due to formation of carbon dioxide, lactic acid and acid phosphate. The accumulation of CO2, acid phosphate and lactic acid become less in an individual who exercise regularly. Hence, fatigue can be delayed if exercises are performed daily. तो जब हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, आ, किसी भी एक्टिविटीज़ की प्रैक्टिस करते हैं, फॉर एग्जांपल जब एक एथलीट रनिंग के लिए जाता है एज ए बिगनर, तो शुरू में स्टार्टिंग में दो तीन राउंड भी वो नहीं लगा पाता, स्लो जॉगिंग नहीं कर पाता, बट वो जब रेगुलर उसी को कंटिन्यूसली परफॉर्म करता है तो वो क्या करता है, डे बाय डे आप देखते हैं कि उसकी परफॉर्मेंस इन्हांस होती जाती है, वो बेटर परफॉर्म करने लगता है और उसकी जो इंडोरेंस कैपेसिटी है वो इम्प्रूव हो जाती है, जिससे जो फटीग की स्थिति है, जो टायर्डनेस है, जो लैक्टिक एसिड का सिक्रेशन है उसकी बॉडी में, मसल्स में, वो डिले होने लगता है, यानी कि वो जल्दी थकता नहीं है। नेक्स्ट वन स्टूडेंट्स इसमें लिख सकते हैं effect of exercise on muscular system पे कि non functioning fibres become active. तो जो non functioning fibre, when we do not do any strenuous work, all the muscles fiber of our body are at rest. In fact these fiber do not do any work. तो but when we perform exercise regularly, the non-functioning fibers also begin to get active. Consequently, the strength of the body increases because the total contractile power of the muscles fiber increases. तो जब हम रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हैं तो जो ऐसे मसल्स फाइबर्स हैं हमारी बॉडी में जिनको एक्टिव नहीं है, जिनका कोई यूज नहीं, उन पे कोई लोड नहीं पड़ रहा था, वो भी क्या होते हैं, एक्टिव हो जाते हैं, जिससे कि एक एथलीट्स की परफॉर्मेंस इन्हांस हो जाती है। तो जो नॉन फंक्शनिंग फाइबर्स हैं वो भी एक्टिव हो जाते हैं थ्रू द फिजिकल एक्टिविटीज और एक्सरसाइजेस के थ्रू। द नेक्स्ट वन बात करें स्टूडेंट, करेक्ट बॉडी पोस्चर जो है हमारा वो क्या होता है, remains, body posture remains correct. तो यहाँ पे बॉडी पोस्चर रिमेन्स करेक्ट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ। By doing regular exercise the strength of muscles increases, which is in turn keeps the body posture in correct position. Also, postural deformity do not occur. If there is any physical deformity, it is removed by doing regular exercises. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अगर हम रेगुलर एक्सरसाइजेस करते हैं तो कोई भी पोस्चरल डिफॉर्मिटी जो है वो क्या होती है, हमको नहीं होती। इनकेस अगर कोई भी postural deformity like lordosis, kyphosis, scoliosis, knock knee ये हुई भी हैं तो थ्रू द एक्सरसाइजेस हम उनको रिमूव कर सकते हैं, जिससे हमारी परफॉर्मेंस क्या होगी, इन्हांस होगी, हमारी हेल्थ अच्छी होगी। स्टूडेंट नेक्स्ट वन है इम्प्रूव रिफ्लेक्सेस। तो यहाँ पे जो रिफ्लेक्सेस है, अगर हम बात करें जो हमारा रिएक्शन टाइम है, as a result of regular exercise the speed of nerve impulses increases which ultimately improve the reaction time. साथ ही साथ जो रिफ्लेक्शन है हमारा बॉडी का कि जैसे सडन रिस्पॉन्स करना होता है, वो भी क्या होता है, वो भी इन्हांस हो जाता है, बढ़ जाता है। देन नेक्स्ट वन जो है tenth one point effect of exercise on muscular system, वो है इम्प्रूव लैक्टिक एसिड टॉलरेंस, जो कि डिले इन फटीग की बात जो हमने ऑलरेडी की थी। तो डिले इन फटीग तभी पॉसिबल है जब हम लैक्टिक एसिड को टॉलरेट कर सकते हैं। तो इम्प्रूव लैक्टिक एसिड टॉलरेंस यानी कि जब आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हो, फिजिकल एक्टिविटीज करते हो, तो आपकी बॉडी में जो लैक्टिक एसिड का सिक्रेशन है वो डिले होने लगता है, यानी कि ईजिली आप उसको अवॉइड कर सकते हो लंबे समय तक। उसका पीछे रीज़न क्या है? उसके पीछे रीज़न है कि आप जब रेगुलर एक्सरसाइज करते हो तो लेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन की मौजूदगी में भी आपकी जो हार्ट है, लंग्स है, वो प्रॉपर फंक्शनिंग करने के लिए हैबिचुअल हो जाते हैं और जो उनकी कैपेसिटी है ऑक्सीजन को कंज्यूम करने की वो भी इम्प्रूव हो जाती है। तो ये स्टूडेंट मेन टेन पॉइंट्स थे जिनको आप एक्सप्लेन कर सकते हो फोर मार्क्स के क्वेश्चन में, और ये हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे आपसे। Effect of exercise on muscular system, तो effect of exercise on muscular system first one था change in shape and size of muscle, second one था formation of the more capillaries, third one था control extra fat, fourth one था change in connective change in the connective tissues, fifth one था efficiency in the movement of muscle, delay fatigue, non-functioning fibers become active. Then, uh, next one था body posture remains correct, next one है improve reflexes, tenth one था improve lactic acid tolerance. तो ये था स्टूडेंट्स आपका फोर मार्क्स का मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस के लिए एक्सप्लेनेशन Term-II के लिए। आपको ये वीडियोज कैसे लगा अपना कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.